नमस्कार, सत्य हिंदी डॉट कॉम में आपका स्वागत है। एक नजर अब तक की सुर्खियों पर।
केंद्रीय वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने पिछले साल की तरह पेपरलेस फॉर्मेट में बजट पेश किया। केंद्रीय बजट दो हज़ार बाईस पेश करते हुए वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने कहा कि सरकार का अगला लक्ष्य साठ लाख नौकरियां पैदा करना है। पीएम गति शक्ति अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाएगी और युवाओं के लिए अधिक नौकरियां और अवसर को जन्म देगी। उन्होंने कहा कि सरकार देश के युवाओं, महिलाओं और गरीबों को सशक्त बनाने पर ध्यान दे रही है। उन्होंने कहा कि आत्मनिर्भर भारत को प्राप्त करने के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव यानी पी एल आई योजना को एक उत्कृष्ट प्रतिक्रिया मिली है, जिसमें अगले पाँच वर्षों के दौरान साठ लाख नए रोजगार और तीस लाख करोड़ के अतिरिक्त उत्पादन की क्षमता है। वित्त मंत्री NirmalaSitharaman द्वारा मंगलवार को लोकसभा में पेश किए गए बजट में गेहूं और धान के न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एम एस पी के लिए दो लाख सैंतीस हजार करोड़ रुपए की घोषणा की गई। दोनों फसलों पर एम एस पी का यह भुगतान अगले वर्ष अप्रैल दो हज़ार बाईस मार्च दो हज़ार तेईस में किए जाएंगे। इसके अलावा वर्ष दो हज़ार तेईस को मोटा अनाज वर्ष घोषित किया गया। रबी दो हज़ार इक्कीस बाईस में एक सौ तिरसठ लाख किसानों से बारह सौ आठ मीट्रिक टन गेहूं और धान खरीदा जाएगा। इसके अलावा सीतारमन ने केन बेतवा नदी जोड़ने की परियोजना की घोषणा की। उन्होंने कहा कि यह परियोजना चवालीस हजार करोड़ रुपए की लागत से शुरू की जाएगी। उन्होंने कहा कि इस परियोजना से नौ लाख किसानों को लाभ होगा। उन्होंने कहा कि पांच नदियों को जोड़ने के लिए डी पी आर के मसौदे को अंतिम रूप दे दिया गया है। वित्त मंत्री ने चार सौ नई वंदे भारत ट्रेनें चलाने की घोषणा की। इसके साथ ही रेलवे के आधुनिकीकरण पर जोर है। सौ पी एम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल बनाए जाएंगे। राष्ट्रीय राजमार्ग को पच्चीस हजार किलोमीटर तक बढ़ाया जाएगा। हाईवे विस्तार पर बीस हजार करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा। वित्त मंत्री ने कहा कि मौजूदा वर्ष में भारत की आर्थिक विकास दर नौ दशमलव दो फीसदी रहने का अनुमान है। I am F और वर्ल्ड बैंक जैसी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों ने भी भारत की जी डी पी वृद्धि दर दुनिया में सबसे तेज रहने का अनुमान जताया है। वित्त मंत्री ने बजट पेश करते हुए कहा कि हर घर नल से साढ़े पाँच करोड़ घरों को जोड़ा जाएगा। हर घर नल जल योजना के साठ हजार करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। इसके अलावा साल दो हज़ार बाईस तेईस में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अस्सी लाख घरों का निर्माण किया जाएगा। वित्त मंत्री ने कहा कि डिजिटल पेमेंट तेजी से बढ़ा है। डिजिटल बैंकिंग का लाभ हर नुक्कड़ पर पहुंचना चाहिए। इस एजेंडे को आगे बढ़ाते हुए अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों द्वारा पचहत्तर जिलों में पचहत्तर डिजिटल बैंकिंग इकाइयां स्थापित करेंगे। वित्त मंत्री का कहना है कि दो हज़ार बाईस तेईस के भीतर फाइव जी मोबाइल सेवाएं शुरू हो जाएंगी। इसके अलावा दो हज़ार पच्चीस तक गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का काम पूरा किया जाएगा।
केंद्रीय बजट दो हज़ार बाईस पेश करते हुए वित्त मंत्री ने घोषणा की कि करदाता अब दो साल के भीतर I T return update कर सकते हैं। सरकार ने इनकम टैक्स स्लैब में कोई बदलाव नहीं किया है। उन्होंने कहा कि एक त्रुटि को ठीक करने का अवसर प्रदान करने के लिए करदाता अब प्रासंगिक मूल्यांकन वर्ष से दो साल के भीतर एक रिटर्न दाखिल कर सकते हैं। वित्त मंत्री NirmalaSitharaman ने डिजिटल इकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए डिजिटल करेंसी लॉन्च किए जाने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस से आर बी आई द्वारा डिजिटल रुपया जारी किया जाएगा। इसको ब्लॉकचेन और अन्य तकनीक का उपयोग कर बनाया जाएगा। क्रिप्टो करेंसी में निवेश पर तीस प्रतिशत की दर से टैक्स लगेगा। इसके अलावा डिजिटल यूनिवर्सिटी भी बनाई जाएंगी। यहाँ अलग अलग भारतीय भाषाओं में पढ़ाई होगी। विदेश यात्रा में सुविधा के लिए दो हज़ार बाईस तेईस में ई पासपोर्ट शुरू किया जाएगा। वित्त मंत्री ने कहा कि कोरोना के कारण औपचारिक शिक्षा के नुकसान की भरपाई के लिए बच्चों को पूरक शिक्षा देने के लिए one class one T V channel launch किया जाएगा। वित्त मंत्री ने कहा कि पी एम ई विद्या के one class one T V channel कार्यक्रम को बारह से दो सौ टीवी चैनलों तक बढ़ाया जाएगा। ये सभी राज्यों को कक्षा एक से बारह तक क्षेत्रीय भाषाओं में सप्लीमेंट्री शिक्षा प्रदान करने में सक्षम बनाएगा। इसके अलावा महामारी ने जन स्वास्थ्य पर गहरा दुष्प्रभाव डाला है, खासकर लोगों की मानसिक दशा पर खासा असर पड़ा है, इसलिए मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम लॉन्च किया जाएगा। ऐसे समय में जब न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक रिपोर्ट में दावा किया है कि इजरायल से भारत के रक्षा सौदे में पेगासस भी शामिल था, अब भारत में भी ऐसी रिपोर्ट आ रही है कि निशाना बनाए गए मोबाइल फोन में पेगासस के डिजिटल ट्रेल यानी चिन्ह मिले हैं। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि पेगासस मामले की जांच के लिए बनाए गए सुप्रीम कोर्ट पैनल को विशेषज्ञों ने ही यह बताया है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार कम से कम दो साइबर सुरक्षा विशेषज्ञों ने सुप्रीम कोर्ट द्वारा नियुक्त समिति को बताया है कि लोगों की अनधिकृत निगरानी के लिए pegasus spyware का उपयोग करने में राज्य, इसके खुफिया और कानून प्रवर्तन एजेंसियों की भागीदारी की ओर इशारा करने वाले मजबूत संकेत मौजूद हैं। कुछ याचिकाकर्ताओं ने खुद से नियुक्त विशेषज्ञों से अपने मोबाइल फोन का फॉरेंसिक विश्लेषण कराया और इसकी पूरी जानकारी और mobile phone supreme court panel को दिया। रिपोर्ट के अनुसार इन साइबर विशेषज्ञों ने कहा है कि फोन में मैलवेयर की पर्याप्त तैनाती दिखाते हैं जो सार्वजनिक डोमेन में उपलब्ध पेगासस के डिजिटल फिंगरप्रिंट के समान है। विशेषज्ञों में से एक नई दिल्ली स्थित थिंक टैंक डीप स्ट्रैट के रणनीतिक सलाहकार आनंद वेंकटनारायण हैं। वेंकटनारायण के अनुसार पेगासस के उपयोग के और सबूत के तौर पर दो पत्रकारों के फोन का फॉरेंसिक विश्लेषण है, जिसमें स्पाईवेयर से जुड़े डिजिटल फिंगरप्रिंट का पता चला। एक दूसरे सुरक्षा शोधकर्ता ने सुप्रीम कोर्ट पैनल को बताया कि पेगासस के लिए सार्वजनिक रूप से उपलब्ध दस्तावेजों के आधार पर यह स्पष्ट है कि इसे यहां तैनात करने के लिए एक स्थानीय सिस्टम इंटीग्रेटर आवश्यक था, यानी निगरानी करने के लिए भारत में एक प्रणाली स्थापित की गई होगी। बता दें कि पेगासस पर फिर से हंगामा मचा है। इन रिपोर्ट्स के बाद सरकार लगातार घिरती नजर आ रही है।
मुंबई सहित पूरे महाराष्ट्र में दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं ऑनलाइन कराने की मांग को लेकर हजारों छात्रों ने महाराष्ट्र की शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़ के घर के सामने प्रदर्शन किया। पुलिस का कहना है कि छात्रों ने फिल्म सेलिब्रिटी विकास पाठक उर्फ हिंदुस्तानी भाऊ के भड़काने पर यह प्रदर्शन किया था, जिसके बाद पुलिस ने हिंदुस्तानी भाऊ के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया। छात्रों ने मुंबई के अलावा ठाणे, औरंगाबाद, नागपुर और पुणे में भी प्रदर्शन किया और बसों में तोड़फोड़ की। छात्रों की मांग है कि कोरोना के केस बढ़ने के चलते महाराष्ट्र में दसवीं और बारहवीं की परीक्षा को ऑफलाइन रद्द किया जाना चाहिए। छात्रों की मांग हल्की दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं ऑनलाइन आयोजित की जाएं और छात्रों को ऑफलाइन परीक्षा के लिए मजबूर न किया जाए। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और यूट्यूबर हिंदुस्तानी भाऊ उर्फ विकास पाठक को छात्रों को कथित रूप से उकसाने के आरोप में मुंबई की धारावी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। हिंदुस्तानी भाऊ ने कथित तौर पर छात्रों को महाराष्ट्र के शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़ के आवास के पास इकट्ठा होने के लिए कहा था ताकि सोमवार को कक्षा दस और बारहवीं के लिए ऑफलाइन परीक्षा रद्द करने की मांग की जा सके। देश में कोरोना संक्रमण के मामले में मंगलवार को दूसरे दिन भी फिर से बड़ी गिरावट आई। एक दिन में संक्रमण के मामले अब दो लाख से भी कम आ गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा मंगलवार को जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले चौबीस घंटों में देश में एक लाख सड़सठ हजार उनसठ कोविड मामले आए हैं। इससे एक दिन पहले सोमवार को एक दिन में दो लाख से कुछ ज़्यादा केस आए थे, जबकि दो दिन पहले रविवार को दो लाख चौंतीस हजार केस आए थे, यानी दो दिन में करीब साठ हजार केस कम आए हैं।
अब तक की खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम के साथ।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।